हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं आपसे बात करूंगा कोवीड-19 के इंपक्ट ऑन इंडिन एकनॉमी डर गए आप तेंशन भिल्कुल भी मत लीजे मैं आपसे कोई भी पैनिक क्रियेट करने वाला आज टॉपिक नहीं डिसकस करने वाला हूं कि आप भी न्यू शैनल म देख देख के ठक चुके होंगे कि इकनॉमी स्लोडाउन हो जाएगी जॉब्स चले जाएंगे लोगों के लोगों का बिजनस ठक हो जाएगा यह तो आप हर जगा सुन रहें लेकिन आज मैं आपसे कुछ इंट्रेस्टिंग बात करना चाहता हूं दोस्तों मैं आपसे यह बात करूंगा कि किस तरीके से भारत इस महामारी इस कोरोना महामारी पैंडमिक से बाहर उभर के आ सकता है हम ऐसी क्या चीज़ करेंगे कि as a citizen as a country हम इस महामारी से बाहर आ सके दोस्तों और चाइना की प्रड़क्ट का हम वहिस्कार कर सके बॉयकॉट कर सके तो आए समझते हैं कि हम यह कैसे कर सकते तो सबसे पहली बात दोस्तों किसी भी देश को सम्रिद्ध बनने के लिए लीडिंग एकनॉमी बनने के लिए हमें अपने कंट्री में इंडुस्रिलाजेशन प भी बहुत ज्यादा फोकस करना पड़ता है तो क्योंकि यही चीजें जो है हमारे देश में फॉरन रिजर्ब लेके आती है और जिससे हमारा देश या कोई भी सम्रिद्ध बनता है तो आए बात करते हैं कि किन तेन कारणों से हमारे देश में हम एक्सपोर्ट को बढ़ा सक हैं तो आएए दोस्तों तो तीन कारण है पहला तो मैनुफैक्ट्रिंग दूसरा हैं इंप्रूब इंप्रूविंग उफ लेबर लॉस और पीसरा है टेकिंग अडवांतेज ओव कोवीड-19 तो पहले हम बात करेंगे दोस्तों मैनुफैक्ट्ट्रिंग पर मैनुफैक्ट् वोटर चाइना है , इसलिए क्यों हो सेकेंड लाजेस्ट लीडिंग awards दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि China ने ये जो मुकाम हस्ल किया है वो कैसे किया मैं आपको तीन एक्जामपल देता हूं कि China किस तरीके से आपको समझ जाए किस तरीके से ये वोरे वर्ल्ड एकनॉम्मय में अपने export के कारण के अपना ज़्यादा famous है तो दुनिया में जितने computers बनते हैं दोस्तों और हर साल जितने computers sale होते हैं पूरे दुनिया में हर साल वो around 30 करोड है 30 करोड pieces जिसमें 90% चाइना में बनते हैं मतलब 27 करोड आप समझेते हैं दोस्तों दूसरी बात है phones की उनको पता है दोस्तों पूरे साल भर में पूरे वर्ड में 200 करोड फोन बिखते हैं जिसमें की 70% चाइना में बनते हैं मतलब 140 करोड फोन सिर्फ चाइना बनाता है और air conditioning शहां बात करते हैं दोस्तों तो 11 करोड एर कंडिशनर पूरे साल भर में पूरे वर्ड में विकती है और खपत है इसका लेकिन इसमें total 80 परसंट चाइना में बनते हैं दोस्तों, अरांव्य 8 करोड चैना में ही बनते हैं समझ सकते हैं कि electronics market में चाइना कितना ज्यादा आगे और भी बाकी market में भी चाइना बहुत ज्यादा आगे है दूसरे countryों से दोस्तों खासकर भारत से लेकिन मैंने आपको यह तीन example इसलिए दिये क्योंकि electronics की electronics gadgets है और इसका खपत पूरे वर्ड में बहुत ज्यादा है और इसी कारण से चाइना बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है export market से अब बात करते हैं कि भारत चाइना से क्या import करता है दोस्तों और चाइना क्या export करता है बात बराबर है तो जितना भारत में electronics item का खपत है दोस्तों मतलब जितने electronics चीजे हम लोग भारत में यूज करते हैं 45% 45% वो चाइना से आते हैं आप समझ सकते हैं कि पूरे वर्ड में जितना ज्यादा चाइना export करता है जितना total electronics गजट जितना भी export करता है उसका 45% वो इंडिया को देता है दूसरी बात है कि जितने machinery इंडिया में खपत है खर्च होते हैं मतलब जितने हमें यूज करते हैं उसका वन थर्ड भाग चाइना हमें प्रोवाइड करता है दोस्तों 40% organic chemicals हम चाइना से पर्चेस करते हैं दोस्तों आपको यह जानके हरानी होगी कि 65-70% active pharmaceutical products और उसके इंडिग्रेंट्स मतलब हम लोग हमारी कंपनी इंडिया की कंपनी बहुत सारे pharmaceutical बनाती है लेकिन जो उसके अंदर में जो raw material यूज होता है यह 65-70% हम लोग चाइना से लेते हैं दोस्तों और फोन की जब बात करते हैं तो 90% अभी के टाइम पे फोन जो है जो भारत में लो लोगों दौरा यूज किया रहा है वो चाइना से हा रहा है और भारत का और चाइना का इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बहुत ज्यादा है दोस्तों हम बहुत ज्यादा इंपोर्ट करते हैं चाइना से और एक्सपोर्ट काफी कम करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम कैसे चाइना को boycott कर सकते हैं विकास हमें सस्ता और अच्छा समान चाइना ही दे रहा है हम खुद manufacture नहीं कर पा रहे हैं तो हम कैसे कर सकते हैं दोस्तों तो हमें यह समझना पड़ेगा कि जो electronics products हम लोग चाइना से खरीदते हैं इसके हम करते हैं उसको assembly वह इंडिया में करते हैं और फिर मार्केट में बेचते हैं अगर हम यह काम करें कि जो भी product हम manufacturing जो भी electronics चीजों का जो चाइना में हो रहा है और हम चाइना से खरीद रहे हैं अगर उसका manufacturing अगर हम इंडिया में start कर दे तो हमें चाइना से लेने की जवर्वत नहीं पड़ेगी दोस्तों लेकिन ये इतना आसान नहीं है हमने इससे पहले भी ड्राइ किया है बहुत बार लेकिन जो रेट में चाइना देता है उस रेट में हम कभी भी उससे टैली नहीं कर पाते हैं इसका रीजन ये है कि इंडिया को सबसे जादा बिक रहा है और वाल में कट्रीन को दूसरेता है भी एक बाद सबसे करता है और में कैसे करता है सकता है इसा इतने ज्यादा बढ़ा देता है इतना ज्यादा इंक्रीस करता है कि जितन ज्यादा वह करता है बल्क में यूज कॉंटिटी में प्राइस अपने आप नीचे कमा जाती है उसके बाद जाके वो पूरे वर्ड मार्केट में बेजता है दोस्तों आपको पता है जो प्रेसिडेंट है चाइना की वो कभी भी बाहर जाते हैं किसी दूसरी कंट्री में तो वहां के ऑंट को और बड़ा बनाने के लिए बहुत सारे स्कीम से बहुत सारे इंसेंटिव्स चाइना सरकार महां के ऑंट्रॉप्रिनर्स और बिजनस्पैन को फ्रॉइड करती है इंडिया में प्रॉब्लम क्या है कि हम तो स्टार्ट होते ही नहीं है कि हां में मार दिया जाता है तो सोच नहीं है कि इंडियन गौर्वर्मेंट कुछ अच्छा काम ने कर रही है बहुत अच्छा काम कर रही है बस मैं यह बोलना चाहता हूं कि अगर हम चाइना से सीख ले तो ही हम उससे कंपेट कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से अगर हम अपने घर पर ही अपने इंडिया में ही अगर मैनुफैक्टिरिंग खुद से करें खुद प्रोडक्शन उसको ज्यादा बढ़ा है गौर्वेंट सपोर्ट करें इंसेंटिव दें तो क्या है कि हम दूसरे कंट्री को भी कंविंस कर सकते हैं कि मेक इंडिया के इनिशेटिव के तहत हमारे यहां पे इन्वेस्ट करें ताकि यहां पे इंप्रॉइमेंट जेनरेट हो अनिप्रॉइमेंट का प्रॉब्लम सॉल्व हो प्लस हमारे जो अंट्रॉइनर है उनको भी हम सपोर्ट करें ताकि वह खुद की इंडस्ट्री डाल सके और बाहर से हमें चीजे मंगाने की जवरत ना पड़े इंप्लॉइमे बाएगा और हम लीडिंग बन पाएंगे और हम यूस और चाइना जैसे मार्केट से कंपीट कर पाएंगे दोस्तों दूसरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो इंडिया का लेवर लौ है यह अंगर हम थोड़ा इन्हांस करें मैं आपको एक्जामपल देता हूं दो चाइना और इंडिया में वही सेम परसन अगर काम करता है तो इस गेटिंग 10,000 रुपीज तो 30,000 वहां पा रहा है 10,000 यहां पा रहा है सेम काम के लिए अगर हम थोड़ा सा इसको इन्हांस करें तो हम जो यहां के लोग चाइना में या दूसरी कंट्री में जाके काम करते ह हम उन्हें यह कर सकते हैं कि आप यहीं काम करिए और अपने देश के लिए करिया हम उनको रिटेन कर सकते हैं रोक सकते हैं दोस्तों और बाहर से भी स्किल्ड लेवर को हम हायर करके बुलाके मेक इन इंडिया इनिशेटिव को सक्सेस्फुल बना सकते हैं है निक 20 तीसरी बात ये हैं दोस्तों कि हम और कैसे फाइदाह ले सकते हैं फाइदाह zg Sarai हम यह कolut नाइंटीन पैंडमिक से तो आप बोलेंगे की इससे तो पूरे देस नुक्सान है हमें फाइदा कैसे होगा दोस्तों हमें फाइदा होगा ुख सोचे तो हमें फाइदा होगा ऐसे आप नियू से अपना mails जितनी companies हैं दुनिया मतलब जितनी countries हैं दुनिया की वो चाइना में अपना investment रखना ही नहीं चाहती है वो अपने company को बोल रही है कि आप चाइना से अपना setup हटा ले आप किसी और country में लगा ले लेकिन चाइना में नहीं लगा है और चाइना में जो यह coronavirus सहर से ही आया है तो कोई भी जान से रिस्क लेना नहीं चाहता और इस situation का अगर हम फाइदा उठाएं क्योंकि दूसरी economy जो है वो चाइना को हटा के कोई उसका alternative ढूंड रही है और अगर हम वैसे economy को convince करने के लिए convince कर लेते हैं कि आप यहां पर आकर अपना setup लगा है making India के त हमाएं तो यह हमारे लिए हमारे economy के लिए बहुत बूस्ट होगा दोस्तों और यह chances अभी की टाइम पर बहुत अच्छा है हमारा export market बहुत जादा बढ़ सकता है इस situation में क्यूंकि चाइना का मार्केट काफी डाउन होने वाला है as compared तो चाइना पहले था और इस situation का हमने फ tax का rule है one country one tax one GST एक ही tax कर दे अगर तो क्या है कि यह जो problem है दस तरह का जो GST लोगों को देना पड़ता है मतलब अलग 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 जगह पे अलग अलग है लेकिन अभी situation यह है कि लोग को पास पैसा ही नहीं है लोग कुछ खरीद ही नहीं रहे है तो इस situation में यह भी काम कर सकता है तो दोस्तों मैं बस यह बोलना चाहता हूं कि हमारे पास अभी काफी ज्यादा opportunity है अपने export market को explore करने का और चाइना को पीछे चोड़ने का क्योंकि चाइना कितना भी सस्ता माल बना दे बाकि जितनी economies हैं बहुत सारी economy ने अब उनको boycott करना चालू कर दिया जापान ने तो खासकर आपने देखा ही होगा कि अपने सारी कंपनी को बोल गया है कि जो भी क्योंकि हम बोल तो देते हैं कि हम समान नहीं खरी देंगे यह नहीं खर देंगे लेकिन सच मानिये दोस्तों हमारी एकनोमी चाइना की इकनोमी पे काफी ज्यादा डिपेंडेंट है यह सचाई है और अगर हमने अपने एक्सपोर्ट मार्केट को नहीं बढ़ाया कोविड नाइटीन का जो सिच्वेशन है उस पे अगर उसका फाइदा नहीं उठाया तो आने वाले दिनों में हमें और ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ तकता है क्योंकि चाइना की एकनोमी का हालत बहुत ज्यादा भी खराब होने वाला है इवन आयम इंडियन मॉनेटरी फंड ने यह प्रजेक्ट किया है कि आने वाले दिनों में तोटल 170 जो कंट्री है कि जो नेगेटिव में जाने वाली ह मतलब उसका ग्रोथ नेगेटिव पे चला जाएगा सिर्फ दो ही कंट्री जो नेगेटिव पे नहीं जा रही है एक चाइना दूसरा इंडिया चाइना का प्रोजेक्टिटिट है अप्रोक्सिमेटली 3% अगर निकालते हैं सारे जिनसे का एवरेज और अगर इंडिया की ब अब आउंगो आपके पास किसी नव वीडियो के साथ थैंक यू